राधे राधे, जय श्री कृष्णा, जय हो पुरुषोत्तम भगवान की जय। एक बार आप भी मेरे साथ भाव से, प्रेम से जोर लगा करके बोलें, जय हो पुरुषोत्तम भगवान की जय। आइए अब हम पुरुषोत्तम मास का 25वां अध्याय सुनते हैं। इस अध्याय में राजा दृढ़धन्वा उपाख्यान एवं पुरुषोत्तम मास की उद्यापन विधि आएगी। राजा दृढ़धन्वा बोला कि हे ब्राह्मण, अब आप पुरुषोत्तम मास के व्रती मनुष्य के लिए कृपया भली भांति उद्यापन विधि बताइए। वाल्मीकि जी बोले कि पुरुषोत्तम मास के व्रत की संपूर्ण फल की प्राप्ति के लिए उद्यापन विधि मैं तुम्हें संक्षेप में कहता हूँ, तुम ध्यान से चित्त लगा कर के सुनो। पुरुषोत्तम मास में कृष्ण पक्ष की चौदस, नवमी और अष्टमी तिथि में उद्यापन करना चाहिए। पवित्र पुरुषोत्तम मास में प्रातः काल उठकर नित्य क्रिया करके जो पूजन सामग्री सुलभ हो उसी से प्रातः क्रिया करें। फिर प्रसन्न चित्त से विष्णु भक्त तीस सदाचारी ब्राह्मणों को उनकी पत्नियों सहित निमंत्रण करे तथा यथाशक्ति श्रद्धा अनुसार पांच या सात ब्राह्मणों को सपत्नीक आमंत्रित कर। फिर दोपहर को एक द्रोण लगभग सोलह किलो, आठ किलो या चार किलो या शक्ति पांच धान्य से उत्तम सर्वतोभद्र बनावें। सर्वतोभद्र मंडप के ऊपर सोने, चांदी, तांबा या मिट्टी की जिसमें छिद्र न हो ऐसे चार कलश स्थापित करें। चारों दिशाओं में पुरुषोत्तम भगवान की प्रसन्नता के लिए कलशों पर श्रेष्ठ वस्त्र से लपेटकर नारियल रखें, उनके ऊपर पान रखें। चारों कलश पर क्रम से वासुदेव, हलधर, प्रद्युम्न, अनिरुद्ध देवताओं की स्थापना करें। उसके बाद पुरुषोत्तम मास के आरंभ से जिस कलश पर श्री राधा सहित देव देवेश पुरुषोत्तम भगवान की मूर्ति स्थापित की है उसे वहां से लाकर मंडप के ऊपर बीचों बीच में स्थापित करें। वैष्णव ब्राह्मण को आचार्य बनाकर चार ब्राह्मण जप के लिए वरण करें। उन ब्राह्मणों को हस्त मुद्रा आदि छापे के दो दो वस्त्र दें। फिर आचार्य को धोती, दुपट्टा, अंगूठी आदि से विभूषित कर शरीर शुद्धि के लिए प्रायश्चित करें। फिर पूर्वोक्त विधि से सपत्नीक पूजा करें। वरण किए हुए चारों ब्राह्मणों से चतुर्व्यूह का जप करावें। चारों दिशाओं में चार दीपक जलावें। फिर क्रम से नारियल आदि को अर्घ्य प्रदान करें। उसके पश्चात दोनों घुटनों के बल बैठकर दोनों हाथों में पंचरत्न श्रेष्ठ ऋतु फल लेकर श्रद्धा भक्ति सहित प्रसन्नचित्त श्री हरि भगवान का स्मरण करते हुए इस मंत्र से अर्घ्य देवें। देव देव नमस्तुभ्यं पुराण पुरुषोत्तम ग्रहणाधार्यं मया दत्तम राधिया सहित हरे। हे देव देव पुराण पुरुषोत्तम, आपको नमस्कार है।
हे हरि, राधा सहित मेरे दिए हुए इस अर्घ्य को ग्रहण करें। नवीन मेघ के समान श्याम शरीर, दो भुजाधारी, मुरलीधर, पीताम्बरधारी राधा सहित पुरुषोत्तम देव को मैं नमस्कार करता हूँ। इस प्रकार भक्ति से राधा सहित पुरुषोत्तम भगवान को नमस्कार कर नाम मंत्रों से अंत में स्वाहा लगाकर तिल से हवन करें। फिर हवन के अंत में उन्हीं मंत्रों से तर्पण मार्जन करें। फिर राधा दामोदर सहित पुरुषोत्तम भगवान की आरती करें। आरती मंत्र है निराजयामि देवेश मिंदीवरम लक्ष्मीम राधिका रमणम प्रेमणा कोटि कंदर्प सुंदरम। नील कमल के समान कांति वाले, कोटि कामदेव के समान सुंदर श्री राधिका रमण की मैं से प्रेम आरती करता हूँ। फिर इस मंत्र का ध्यान करें। अंत ज्योति अनंतरम चिते सिंहासन संत स्थितम वंशीनाद विमोहित ब्रज वधु वृंदावने सुंदरम ध्याय आधिकया स कौस्तुभमणि प्रधोति तोरस्थलम राजद्रंत किरीट कुंडलधरम प्रत्यय अग्रि पीताम्बरम। हे अंतःकरण में ज्योति स्वरूप अनंत रत्नों से रचे हुए सिंहासन पर विराजमान वृंदावन में बंशी की ध्वनि से ब्रज की स्त्रियों को मोहित कर उनसे घिरे हुए सुंदर कौस्तुभ मणि से दैदीयमान हृदय वाले रत्न जड़ित मुकुट एवं कुंडल धारी पीताम्बर धारी राधिका सहित श्री पुरुषोत्तम को नमस्कार है। फिर राधा सहित हरि को पुष्पांजलि देकर अपनी स्त्री सहित साष्टांग नमस्कार करें। ब्रह्मा को स्वर्ण सहित पूर्ण पात्र दें। फिर आचार्य को प्रसन्नता से दक्षिणा देवें। भक्ति से स्त्री सहित आचार्य को वस्त्र आभूषणों से प्रसन्न कर ऋत्वजों को दक्षिणा दें। दूध देने वाली गाय बच्चा सहित घंटा घुंघरू और किंकणी से सजाकर पीठ पर तांबा मंड कर स्वर्ण के सींग चांदी से खुर मंडवा कर के घी तथा तिल का पात्र के साथ दान में देवें। शंकर पार्वती जी के निमित्त ब्राह्मण ब्राह्मणी के पहनने के वस्त्र दान में दें। आठ प्रकार का पद दान में दें। एक जूता की जोड़ी दें। यदि सामर्थ्य हो तो यह विचार करके जीवन क्षणभंगुर है, वैष्णव ब्राह्मण को श्रीमद् भागवत का दान दें। इसमें देर न करें, क्योंकि श्रीमद् भागवत भगवान का साक्षात अद्भुत रूप है। इस ग्रंथ को यदि वैष्णव पंडित ब्राह्मण को दान में देंगे तो करोड़ों कुलों का उद्धार होगा। अप्सराओं से सेवित होकर विमान में बैठकर योगियों को भी दुर्लभ गोलोक धाम को जाएंगे। हजारों कन्यादान, सैकड़ों वाजपेयी यज्ञ, धान्य सहित खेतों का दान, तुला दान आदि आठ प्रकार के महादान और वेदों का दान, ये सब दान श्रीमद् भागवत के दान की सोलहवीं कला की बराबरी भी नहीं कर सकता।
अतः श्रीमद् भागवत को स्वर्ण सिंहासन पर रखकर रेशमी पीला वस्त्र ओढ़ाकर आभूषणों से सजाकर ब्राह्मण को दान में दें। कांसे के तीस बर्तनों में तीस तीस मालपुए रखकर ब्राह्मण को दान में दें। हे पृथ्वी पते, प्रत्येक मालपुए में जितने छिद्र होते हैं उतने ही हजार वर्ष तक वह पुरुष वैकुंठ में वास करता है। वह योगियों को भी दुर्लभ सनातन ज्योतिर्धाम गोलोक को जाता है, जहाँ से फिर लौट कर नहीं आता। अढ़ाई किलो कांसे के संपुट का विधान कहा है। निर्धन पुरुष यथाशक्ति करे, यह भी न हो सके तो भगवान के निमित्त कच्चा सामान, मावा, चीनी, गेहूं का आटा, गुड़, सौंफ, घी आदि ऋतुफल संपुट के साथ रख कर दान में दें। हे नराधिप, आमंत्रित ब्राह्मण दंपति को पुरुषोत्तम भगवान के समक्ष संकल्प करके दान में दें और ये प्रार्थना करें कि श्री कृष्ण जगत के आधार जगदानंद दायक एही का मुशिकानुमान निखिला अन्नपूर याशु। श्री कृष्ण जगत के आधार जगदानंद मेरी इस लोक और परलोक की सभी कामनाओं को शीघ्र पूरी करें। इस प्रकार गोविंद की प्रार्थना कर स्त्री सहित सदाचारी ब्राह्मण को पुरुषोत्तम का स्मरण कर आनंद से भोजन करावें। विधि पूर्वक गंध अक्षत से पूजा कर विप्र रूप में हरि, ब्राह्मणी रूप में राधा को स्मरण करता हुआ घी से भुने हुए चावल की खीर से भोजन करावें। व्रती पुरुष अंगूर, केला, अनेक प्रकार के पके हुए मीठे आम आदि फल, घी से बनाए हुए पकवान, श्रेष्ठ उड़द के बड़े, घेवर, पंगी हुई फीनी, खांड के बने माठ, ढोर, खरबूजा, ककड़ी का शाक, अदरक, श्रेष्ठ नींबू और भी अनेक प्रकार के अलग अलग शाक, छह रसों से बने चारों प्रकार की पूरी, कचौरी, चटनी, आचार आदि के भोजन, सुगंधित पदार्थ, पामड़ी, इलायची, केसर, कस्तूरी आदि से युक्त मखाना, चिरौंजी आदि मिश्रित गोरस परोस कर के कहें कि हे ब्राह्मण, आप यह परोसा हुआ स्वादिष्ट भोजन करें और जो आपको अच्छा लगे वह मांग मांग कर लेवें। मैं आज धन्य हूँ जो आपका कृपा पात्र हूँ। आज मेरा जन्म सफल हुआ। इस प्रकार कहकर आनंद से भोजन करा के ब्राह्मणों को पान और दक्षिणा दें। इलायची, लौंग, कपूर, नागरपान, कस्तूरी, जावित्री, कत्था, चूना संयुक्त पान भगवान को प्रिय है, अतः सब वस्तु सहित आदर से ब्राह्मणों को देवें। इस प्रकार जो व्यक्ति ब्राह्मण को पान खिलाता है वह इस लोक में ऐश्वर्यवान होकर परलोक में देवता होता है। सपत्नी ब्राह्मण को प्रसन्न करके उनके हाथ में लड्डू दें। ब्राह्मणियों को पीताम्बर से सजी बांसुरी दें। द्वार तक ब्राह्मणों के पीछे जाकर उनका विसर्जन करें। मंत्रहीनम क्रियाहीनम का मंत्र बोलकर पुरुषोत्तम से क्षमा मांगे तथा जनार्दन भगवान को नमस्कार करके यस्य स्मृत्या का मंत्र बोलकर कहें कि यदि मुझसे कोई कार्य में कमी रह गई है तो हे ईश्वर, भगवान की कृपा से मेरे व्रत को पूर्ण फलदायक करें। इस प्रकार प्रार्थना करके सबको समान भाव से प्रसाद बांटें। मिथ्या भाषण छोड़ कुटुंबी जनों के साथ भोजन करें। अमावस्या आने पर रात्रि में जागरण करें। स्वर्ण के राधा कृष्ण की पूजा करें। अंत में सपत्नीक व्रती पुरुष राधा सहित पुरुषोत्तम देव को नमस्कार करके पूजा पूर्ण करें। फिर आचार्य को सामग्री सहित मूर्ति भेंट करें। श्रद्धा अनुसार यथा योग्य अन्न दान दें। चाहे कैसे भी हो यह व्रत करें। भक्ति से अपनी सामर्थ्य अनुसार दान में दें। इस व्रत के करने से चाहे नर हो या नारी हो, जन्म जन्मांतर में दुखी दारिद्र्य व दुर्भाग्य नहीं पाते और अनेक प्रकार के मनोरथ पूर्ण करके अंत में विमान में बैठकर उत्तम वैकुंठ लोक में जाते हैं। श्री नारायण बोले कि श्री कृष्ण के प्रिय पुरुषोत्तम मास के नियम को जो अवलंबन करते हैं, वे पूर्वजों के साथ सुख भोग कर अंत में गोलोक में जाते हैं। प्राचीन काल में भरत नाम के एक महान प्रतापी एवं भगवत भक्त राजा थे, जिनके नाम से यह देश भारतवर्ष कहलाता है। अंत समय में उनकी एक मृग शावक में आसक्ति हो जाने के कारण उन्हें मृत्यु के बाद मृग का शरीर मिला और मृग शरीर त्यागने पर वे उत्तम ब्राह्मण कुल में जड़ भरत के नाम से अवतीर्ण हुए। जड़ भरत के पिता आगिरस गोत्र के वेद पाठी ब्राह्मण थे। वे बड़े ही सदाचारी और आत्मज्ञानी थे। वे शम, दम, संतोष, क्षमा, नम्रता आदि गुणों से विभूषित थे। तप, दान, धर्माचरण में हमेशा रत रहते थे। भगवान के अनुग्रह से जड़ भरत को अपने पूर्व जन्म की सभी बातों का स्मरण था। अतः वे फिर कहीं अतः फिर वे कभी मोहजाल में नहीं फंसे। इस भाव से बचपन में ही निसंग होकर रहने लगे। उन्होंने अपना स्वरूप जानबूझकर उन्मत्त, जड़, अंधे और बहरे के समान बना लिया और इसी छद्म वेश में वे निर्धन होकर विचरण करने लगे। उपनयन के योग्य होने पर पिता ने उनका यज्ञोपवीत संस्कार करवाया तथा वे उन्हें शौच आचार की शिक्षा देने लगे, परंतु वह आत्मनिष्ठ बालक जानबूझकर पिता की शिक्षा के विपरीत आचरण करने लगे। ब्राह्मण ने उन्हें विद्याध्ययन कराने के विचार से पहले चार महीने तक व्याहृति, प्रणव और शिर के सहित त्रिपदा गायत्री का अभ्यास कराया, परंतु इतने दीर्घ काल में वे उन्हें स्वर आदि के सहित गायत्री मंत्र का उच्चारण भी ठीक तरह से नहीं करा पाए। कुछ समय बाद जड़ भरत के पिता अपने पुत्र को विद्वान देखने की आशा को मन में लेकर इस संसार से चल बसे। उनकी माता इन्हें तथा इनकी बहन को इनकी सौतेली माँ को सौंप कर स्वयं पति का सहगमन कर पतिलोक को चली गई। पिता का परलोक वास हो जाने पर सौतेले भाइयों ने, जिनका आत्मविद्या की ओर कुछ भी ध्यान नहीं था, जो कर्म कांड में ही लगे रहते थे, इन्हें जड़ बुद्धि एवं निकम्मा समझकर पढ़ाने का आग्रह छोड़ दिया। जड़ भरत भी जब लोग इनके स्वरूप को न जानकर इन्हें जड़ उन्मत्त आदि कहकर इनकी आलोचना करने लगे, तब वे उन्हें जड़ और उन्मुख सा ही उत्तर देते। लोग इन्हें जो कोई भी काम करने को कहते ये तुरंत कर देते। कभी बेगार में, कभी मजदूरी में, तो कभी भिक्षा मांगकर ये अपना पालन पोषण करने लगे। स्वाद की बुद्धि से तथा इंद्रियों की तृप्ति के लिए इन्होंने कभी कुछ नहीं खाया, क्योंकि उन्हें यह बोध हो गया था कि स्वयं अनुभव रूप आनंद स्वरूप आत्मा मैं ही हूँ। मान अपमान, जय पराजय आदि द्वंद्वों से उत्पन्न होने वाले सुख दुख से वे सर्वदा अतीत थे। वे सर्दी गर्मी वायु बरसात में भी वृषभ के समान हमेशा नग्न रहते थे। इससे उनका शरीर पुष्ट और दृढ़ हो गया। वे भूमि पर शयन करते, शरीर में कभी तेल नहीं लगाते थे और नहीं स्नान करते थे, जिससे उनके शरीर पर हमेशा धूल जमी रहती थी। उनके उस मलिन वेश के अंदर उनका ब्रह्म तेज उसी प्रकार छिप गया जैसे हीरे पर मिट्टी जम जाने से उसका तेज छिप जाता है। वे कमर पर एक मेला सा वस्त्र लपेटे हुए, शरीर पर एक मेला सा जनेऊ डाले रहते थे, जिससे लोग इन्हें जाति मात्र का ब्राह्मण अथवा अधम ब्राह्मण समझकर हमेशा इनका तिरस्कार करते रहते थे, परंतु ये तनिक भी परवाह नहीं करते थे। इनके भाइयों ने जब देखा कि ये दूसरों के यहाँ मजदूरी करके पेट पालते हैं, तब उन्होंने लोक लाज से इन्हें धान के खेतों में क्यारी एकसार करने के कार्य में नियुक्त कर दिया। किंतु कहाँ मिट्टी अधिक डालनी है, कहाँ कम डालनी है, ये बिल्कुल भी ध्यान नहीं देते थे। तो भाइयों के दिए हुए चावल के दानों को, खल को, भूसी को, घुने हुए उड़द और बर्तन में लगी हुई अन्न की खुरचन आदि को बड़े प्रेम से खाने लगे। एक दिन किसी लुटेरे के सरदार ने संतान की कामना से देवी भद्रकाली को नरबलि देने का संकल्प लिया। उसने इस काम के लिए किसी मनुष्य को पकड़ कर लाने को कहा, परंतु वह व्यक्ति मरने के डर से इनके चंगुल से भाग छूटा। उस व्यक्ति को ढूंढने के लिए उनके साथी दौड़ धूप करने लगे, परंतु अंधेरी रात में उसका कहीं पता नहीं चला। तभी उनकी दृष्टि जड़ भरत पर पड़ी, जो एक टांग पर खड़े होकर हरिण, सुअर और जानवरों से खेत की रखवाली कर रहे थे। उन्हें देखकर वे बहुत प्रसन्न हुए कि यह पुरुष पशु उत्तम लक्षणों वाला है, इसे ही देवी की भेंट चढ़ा देते हैं। यह समझकर वे लोग उसे रस्सी से बांधकर देवी के मंदिर में ले गए। उन्होंने विधिवत स्नान कराकर कोरे वस्त्र पहनाए, आभूषण और पुष्पमाला और तिलक लगाया। फिर गान, स्तुति, मृदंग, मंजीरों का शब्द करके देवी के आगे ले जाकर के बैठा दिया। उसके बाद पुरोहित ने उस पुरुष पशु के रुधिर से देवी को तृप्त करने के लिए मंत्रों से अभिमंत किए हुए कराल खड़ग को उठाना चाहा कि एक ही हाथ से उनका काम तमाम कर दूं। तभी उन्होंने देखा कि देवी की मूर्ति में से बड़ा भयंकर शब्द हुआ और साक्षात भद्रकाली ने मूर्ति में से प्रकट होकर पुरोहित के हाथ से तलवार छीन ली और उसी के दो टुकड़े कर डाले।
इसी तरह एक बार की बात है कि सिंधु सौवीर देशों का राजा रहुगण तत्वज्ञान प्राप्त करने की इच्छा से कपिल मुनि के आश्रम में गया। इक्षुमती नदी के तीर पर पालकी उठाने वालों में एक कहार की कमी पड़ गई। देवयोग से महात्मा जड़ भरत उधर से गुजर रहे थे। कहारों ने देखा कि यह मनुष्य हट्टा कट्टा नौजवान और गठीले शरीर का है, अतः यह पालकी ढोने में उपयुक्त रहेगा। इसलिए उन्होंने जबरदस्ती पकड़कर अपने में शामिल कर लिया। पालकी उठाकर चलने में हिंसा न हो, इस भय से बाण भर आगे की पृथ्वी को देखकर वहां कोई कीड़ा, कोई चींटी आदि तो नहीं है, यह निश्चय करके वे आगे बढ़ रहे थे। इस कारण उनकी गति दूसरी पालकी उठाने वालों की गति के बराबर नहीं थी, तो पालकी टेढ़ी होने लगी। तब राजा उन पालकी उठाने वालों पर क्रोध करने लगे और डांटने लगे। इस पर पालकी उठाने वाले अन्य लोग बोले कि महाराज, हम सब तो ठीक चल रहे हैं, परंतु यह व्यक्ति ठीक नहीं चल रहा। यह सुनकर राजा रहूगण, यद्यपि उनका स्वभाव बहुत शांत था, क्षत्रिय स्वभाव के कारण कुछ तमतमा कर जड़ भरत के स्वरूप को न पहचान कर उन्हें भला बुरा कहने लगे। जड़ भरत जी उनकी बातों को बड़ी शांति पूर्वक सुन रहे थे और अंत में उन्होंने उनकी बातों का बड़ा ही सुंदर जवाब दिया। राजा रहूगण भी उत्तम श्रद्धा के कारण तत्व को जानने के अधिकारी थे। जब उन्होंने इस प्रकार का सुंदर जवाब सुना, तब उनके मन में यह निश्चय हुआ कि हो न हो ये छद्म वेशधारी महात्मा जी हैं। अतः वे अपने बड़प्पन के अभिमान को त्याग कर तुरंत पालकी से नीचे उतरकर उसके चरणों में गिरकर गिड़गिड़ाने लगे और क्षमा मांगने लगे। तब जड़ भरत ने राजा को अध्यात्म तत्व का बहुत सुंदर उपदेश दिया, जिसे सुनकर राजा कृतकृत्य हो गए और अपने को धन्य मानने लगे। एक बार बहुत छोटा सा रत्नपुर नाम का नगर था। उस नगर में एक राजा अपनी दो रानियों के साथ रहता था। राजा की बड़ी रानी से औलाद सुख की प्राप्ति नहीं हुई तो राजा ने दूसरा विवाह किया। दूसरी रानी से राजा को दो पुत्र हुए। इससे राजा अब छोटी रानी को अधिक पसंद करने लगा। बड़ी रानी बड़ी ही समझदार थी। उसने इसे अपना भाग्य मान लिया और वह पूजा पाठ में लग गई। पहले तो राजा कभी कभार बड़ी रानी के पास चला जाया करता था, लेकिन जब राजा को छोटी रानी से दो दो राजकुमार हुए तो राजा ने बड़ी रानी की तरफ ध्यान देना ही बंद कर दिया। अब बड़ी रानी अपना पूरा समय पूजा पाठ, व्रत उपवास और दान पुण्य में बिताने लगी। एक दिन राजपुरोहित ने बड़ी रानी के दुख को समझ लिया। तब पुरोहित जी ने बड़ी रानी से कहा कि हे महारानी जी, तीन दिन बाद पुरुषोत्तम मास का महीना लगने वाला है। आप पुरुषोत्तम मास का स्नान और व्रत कीजिए और कथा कहानियों को सुनिए।
तो बड़ी रानी ने कहा कि हे पुरोहित जी, पुरुषोत्तम मास के सेवन के क्या नियम हैं और कौन सी कथा कहानियां हैं? तो पुरोहित जी ने कहा कि बड़ी रानी जी, आप चिंता मत कीजिए, मैं पुरोहितानी को आपके पास महल में भेज दूंगा, वह सब आपको बता देगी। तीन दिन बाद जब पुरुषोत्तम मास का महीना लगा तो पुरोहितानी बड़ी रानी के महल में आई और उन्हें पुरुषोत्तम मास के नियम बताने लगी और कथा कहानियाँ सुनाने लगी और पूजा करवाने लगी। बदले में बड़ी रानी पुरोहितानी को पाँच किलो ज्वार दक्षिणा में देने लगी। तब एक दिन छोटी रानी ने पुरोहितानी को बड़ी रानी के महल में आते जाते हुए देख लिया। तब छोटी रानी ने अपनी दासी को भेजकर पुरोहितानी को अपने महल में बुलवाया और पूछा कि अरे पुरोहितानी, तुम बड़ी रानी के महल में आज कल क्यों जाती हो? सच सच बताना, नहीं तो मैं राजा जी से कहकर तुम्हें और तुम्हारे पति को जेल में डलवा दूंगी। पुरोहितानी यह सुनकर डर गई और वह बोली कि छोटी रानी जी, मैं तो बड़ी रानी जी को पुरुषोत्तम मास की पूजा करवाने, कथा कहानियां सुनाने आती हूँ। छोटी रानी ने पूछा कि पुरोहितानी, इस व्रत को करने से क्या होता है? तब पुरोहितानी छोटी रानी से बोली कि छोटी रानी जी, इस व्रत को करने से संतान चाहने वाले को संतान, धन चाहने वाले को धन, कुंवारों के ब्याह हो, बिछड़ों का मिलन हो और बुजुर्गों को बैकुंठ का वासा मिले। जो मनुष्य जिस इच्छा से पुरुषोत्तम मास का स्नान और व्रत करते हैं, कथा कहानियों को सुनते हैं, उनकी सभी इच्छाएं पुरुषोत्तम भगवान पूरी कर देते हैं। तब छोटी रानी मनी मन सोचने लगी कि अगर इस व्रत को करने से बड़ी रानी माँ बन गई तो उसे भी पति का सुख मिल जाएगा। राजा जी तो सारा प्यार और सारा धन बड़ी रानी के ऊपर ही उड़ेल देंगे। मुझे भी पुरुषोत्तम मास में स्नान और व्रत करना चाहिए। तब छोटी रानी बोली कि तब छोटी रानी पुरोहितानी से पूछने लगी कि अरे पुरोहितानी, जरा ये तो बताओ कि बड़ी रानी तुम्हें दक्षिणा में क्या देती है? तो पुरोहितानी ने कहा कि बड़ी रानी मुझे दक्षिणा में पाँच किलो ज्वार देती है। तो छोटी रानी ने कहा कि अरे पुरोहितानी, कल से तुम मुझे भी पुरुषोत्तम मास की पूजा और कथा कहानियाँ सुनाने के लिए आया करना, पर शर्त यह है कि तुम सबसे पहले मेरे पास आओगी, मैं तुम्हें दक्षिणा में पांच सोने की मोहरें दूंगी। पुरोहितानी को धन का लालच आ गया और उसने हामी भर दी। दूसरे दिन पुरोहितानी जब कथा कहानियाँ सुनाने के लिए महल में आई तो सबसे पहले वह छोटी रानी के पास गई। पुरोहितानी ने छोटी रानी को पुरुषोत्तम मास की पूजा करवाई और कथा कहानियाँ सुनाई, तो बदले में छोटी रानी ने पुरोहितानी को पांच सोने की मोहरें दी। उसके बाद पुरोहितानी बड़ी रानी के महल में गई।
उस दिन पुरोहितानी बड़ी ही उकड़ी उकड़ी थी। आते ही बड़ी रानी से बोली कि बड़ी रानी जी जल्दी जल्दी पूजा करो, मुझे और भी बहुत काम है। बड़ी रानी समझी नहीं। फिर पूजा करने के बाद पुरोहितानी ने जल्दी जल्दी आधी अधूरी कहानी सुनाई। बड़ी रानी पुरोहितानी से बोली कि पुरोहितानी जी, कहानी भले ही आप जल्दी जल्दी सुना दो, लेकिन आधी अधूरी कहानी मत सुनाइए, इससे आपको भी दोष लगेगा और मुझे भी दोष लगेगा। तो पुरोहितानी गुस्से से बोली कि अरे एक तो आप दक्षिणा में मुझे ज्वार देती हैं, इतने में तो ऐसी ही कहानी सुनने को मिलेगी। अगर आपको पूरी कहानी सुननी है तो छोटी रानी की जैसे पांच स्वर्ण मुद्राएं दीजिए। क्योंकि आज से छोटी रानी ने भी पुरुषोत्तम मास का स्नान किया है तो वे भी कथा कहानियां सुन रही है और वे भी पूजा करवा रही है। तब बड़ी रानी ने पुरोहितानी से कहा कि पुरोहितानी जी, जब मैं पुरुषोत्तम मास के स्नान और व्रत का उद्यापन करूंगी तो आपको अच्छी दक्षिणा दे दूंगी। इस तरह समय बीतने लगा। जब पुरुषोत्तम मास की पूर्णिमा तिथि आने वाली थी तो पुरोहितानी ने बड़ी रानी को याद दिलाते हुए कहा कि बड़ी रानी जी, आपने कहा था कि पुरुषोत्तम मास के व्रत का उद्यापन जब आप करेंगी तो आप मुझे दक्षिणा में अच्छी चीज देंगी, इसलिए कल मैं आपसे अच्छी दक्षिणा लेकर के जाऊंगी। बड़ी रानी सोच में पड़ गई कि अब मैं पुरोहितानी को क्या दक्षिणा दूं। बड़ी रानी ने अपना बक्सा खोल कर के देखा तो उसमें उनकी माँ की दी हुई चांदी सोने के तार की गोटे की जरी की चूंदड़ी की साड़ी पड़ी थी। दूसरे दिन पुरुषोत्तम मास की पूर्णिमा के दिन बड़ी रानी ने पुरुषोत्तम मास के स्नान और व्रत का उद्यापन किया। उद्यापन में उसने वही चूंदड़ी की सच्चे गोटी हीरे मोती जड़ी चूंदड़ी की चूंदड़ी की साड़ी पुरोहितानी को दे दी। पुरोहितानी चूंदड़ी की साड़ी पाकर बहुत खुश हुई। उसने बड़ी रानी से कहा कि हे बड़ी रानी, दूधो नाओ पूतो फलो, लाखों में बैठो करोड़ों में उठो, पीला खाओ पीला पहनो, और ऐसा कहकर उसे ढेरों आशीर्वाद दिया। आशीर्वाद मिलते ही बड़ी रानी ने अपने पल्ले में गांठ बांध लिया। तब बड़ी रानी ने पुरोहितानी से कहा कि पुरोहितानी जी, आप इस साड़ी को यहीं से ओढ़ कर के जाइए। पुरोहितानी ने उस साड़ी को ऊपर से ओढ़ लिया और खुशी खुशी जाने लगी। जब पुरोहितानी छोटी रानी के महल के नीचे से जाने लगी तो छोटी रानी ने पुरोहितानी को वापस से अपनी दासी भेजकर अपने महल में बुलवाया और उससे पूछा कि बता, तुझे बड़ी रानी ने पुरुषोत्तम मास के स्नान और व्रत के उद्यापन में क्या दक्षिणा दी? तो पुरोहितानी ने छोटी रानी से कहा कि यह यह चुंदड़ी की साड़ी जो मैंने ओढ़ रखी है, यही साड़ी उन्होंने मुझे दक्षिणा में दी है।
तब छोटी रानी ने पुरोहितानी से कहा कि ठीक है, अब तुम जाओ। उसके बाद छोटी रानी क्रोधित होकर कोप भवन में जाकर के बैठ गई। शाम को राजा शिकार खेल के महल में आए और छोटी रानी को कोप भवन में बैठे हुए देखा तो छोटी रानी से नाराजगी का कारण पूछा। तो छोटी रानी राजा से बोली कि हे महाराज, आज बड़ी रानी ने पुरुषोत्तम मास के स्नान और व्रत का उद्यापन किया, जिसमें उसने पुरोहितानी को सच्चे गोटे हीरे मोती जड़ी चूंदड़ी की साड़ी दक्षिणा में दी, मुझे वही साड़ी चाहिए। राजा ने कहा कि हे रानी, उस बिचारी के सारे गहने तो तुमने पहले ही ले लिए थे, वह साड़ी तो उसकी माँ ने उसे दी थी, वह मैं कैसे ले सकता हूँ। लेकिन रानी की जिद के आगे राजा की एक न चली। तब राजा दुखी मन से बड़ी रानी के महल में गए और सारी बात बताई। बड़ी रानी ने कहा कि हे महाराज, दक्षिणा में दी हुई चीज वापस नहीं लेते, आप चाहें तो मेरी जान ले लीजिए, लेकिन एक बार कोई चीज दान में दे दी जाए उसे हम वापस कैसे ले सकते हैं। तो राजा ने बड़ी रानी से कहा कि हे रानी, तुम यह समझती हो, लेकिन छोटी रानी को कौन समझाए। हे रानी, तुम पुरोहितानी को मेरी मजबूरी बताना और वह साड़ी तुम वापस मंगवा लेना, उसके बदले में हम उसे कुछ और दक्षिणा दे देंगे। ऐसा कहकर राजा वापस छोटी रानी के पास महल में आ गए। उस रात्रि को बड़ी रानी पुरुषोत्तम भगवान को याद करती हुई सो गई। बार बार वह यही सोचती रही कि दक्षिणा में दी हुई चीज को मैं वापस कैसे मांगूं। तब अर्धरात्रि को भगवान पुरुषोत्तम बड़ी रानी के स्वप्न में आए और बोले कि हे कल्याणी, तुम चिंता मत करो, तुम राजा को उसी पीपल के पास लेकर के आना जिस पीपल के पास तुमने पूरे पुरुषोत्तम मास में दीपक जलाया था और दीपदान करा था और पूजा करी थी। हे रानी, मैं तुम्हारी सारी परेशानियों को दूर कर दूंगा। हे रानी, तुम पुत्रवती हो, धनवती हो और सौभाग्यवती हो। ऐसा आशीर्वाद देकर पुरुषोत्तम भगवान अंतर्ध्यान हो गए। सुबह जब बड़ी रानी सोकर उठी तो उसे रात्रि के स्वप्न वाली बात याद आई। उसके बाद बड़ी रानी सुबह उठी, पूजा पाठ करके जैसे ही बैठी की तभी तभी राजा छोटी रानी को लेकर महल में आए। तब बड़ी रानी ने उनका खूब आदर सत्कार किया। तब राजा ने बड़ी रानी से पूछा कि हे रानी, आपने पुरोहितानी से चुंदड़ी की साड़ी मंगवाई है या नहीं? तब बड़ी रानी बोली कि हे महाराज, आप दोनों मेरे साथ पीपल के पेड़ के पास चलिए। तभी रास्ते में उन्हें पुरोहित और पुरोहितानी जी आते हुए दिखाई दिए। तब बड़ी रानी ने पुरोहित और पुरोहितानी को भी अपने साथ चलने के लिए कहा। तब राजा, छोटी रानी, पुरोहित और पुरोहितानी बड़ी रानी के पीछे पीछे पीपल के पेड़ के पास गए। जब वे सभी पीपल के पेड़ के पास पहुंचे तो सबकी आंखें फटी की फटी रह गई। उस पीपल के पेड़ के पास वैसी ही चूंदड़ी की सैकड़ों साड़ियां लटक रही थी और वे सभी साड़ियां वैसी ही थी जो पुरोहितानी को बड़ी रानी ने दी थी। उसके बाद बड़ी रानी पीपल के पेड़ के चिपक कर खड़ी हो गई और बहुत देर तक रोती रही। छोटी रानी, पुरोहित और पुरोहितानी और राजा यह देख कर आश्चर्य में पड़ गए। जब राज पुरोहित को पूरी सच्चाई पता चली तो उन्होंने राजा से कहा कि हे महाराज, एक स्त्री घर को बनाती है और वही बिगाड़ती है। अब आप खुद सोचिए कि कौन घर बिगाड़ रहा है, कौन घर बचा रहा है। ऐसा सुनते ही छोटी रानी को अपनी गलती का एहसास हो गया और वह बड़ी रानी के चरण पकड़कर अपनी गलती की क्षमा मांगने लगी। उस दिन राजा ने भी बड़ी रानी का पूरा आदर सम्मान किया। उसके बाद राजा बड़ी रानी को भी महल में लेकर के आए। उसके छह महीने के बाद ही बड़ी रानी को गर्भ ठहर गया और नौवें महीने में उसे सुंदर पुत्र पैदा हुआ। उसके बाद राजा बड़ी रानी को भी इज्जत देने लगा। उसके बाद राजा ने पूरी नगरी में यह ढिंडोरा पिटवा दिया कि सभी को पुरुषोत्तम मास में स्नान, व्रत और पूजा करनी चाहिए और दीपदान करना चाहिए। आइए अब हम पुरुषोत्तम भगवान की आरती सुनते हैं। आरती उतारू मारा पुरुषोत्तम भगवान की, आरती उतारू मारा पुरुषोत्तम भगवान की। ठाकुर जी की सेवा में राम नाम बोलती, ठाकुर जी की सेवा में राम नाम बोलती। गाय की सेवा में मारे गोबर पानी बाड़ा में, गाय की सेवा में मारे गोबर पानी बाड़ा में। आरती उतारू मारा पुरुषोत्तम भगवान की, आरती उतारू मारा पुरुषोत्तम भगवान की। ठाकुर जी की सेवा में गंगा जल जारी में, ठाकुर जी की सेवा में गंगा जल जारी में। गाय की सेवा में मारे दूध भरिया चचरी में, गाय की सेवा में मारे दूध भरिया चचरी में। आरती उतारू मारा पुरुषोत्तम भगवान की, आरती उतारू मारा पुरुषोत्तम भगवान की। ठाकुर जी की सेवा में तिलक धरा छे चमचा में, ठाकुर जी की सेवा में तिलक धरा छे चमचा में। गाय की सेवा में मारे घी धरो छे घड़ला में, गाय की सेवा में मारे घी धरो च घड़ला में। आरती उतारू मारा पुरुषोत्तम भगवान की। आरती उतारू मारा पुरुषोत्तम भगवान की। ठाकुर जी की सेवा में माखन मिश्री दोना में। ठाकुर जी की सेवा में माखन मिश्री दोना में। गाय की सेवा में मारे छाछ राबड़ी थाली में। गाय की सेवा में मारे छाछ राबड़ी थाली में। आरती उतारू मारा पुरुषोत्तम भगवान की। आरती उतारू मारा पुरुषोत्तम भगवान की। ठाकुर जी की सेवा में नितुट मंदिर जावती। ठाकुर जी की सेवा में नितुट मंदिर जावती। गाय की सेवा में मारे नित बुआरा लगावती। गाय की सेवा में मारे नित बुआरा लगावती। आरती उतारू मारा पुरुषोत्तम भगवान की। आरती उतारू मारा पुरुषोत्तम भगवान की। ठाकुर जी की सेवा में सखियां खड़ी छे मंदिर में। ठाकुर जी की सेवा में सखियां खड़ी छे मंदिर में। गाय की सेवा में मारे सात ग्वाला आंगन में। गाय की सेवा में मारे सात ग्वाला आंगन में। आरती उतारू मारा पुरुषोत्तम भगवान की। आरती उतारू मारा पुरुषोत्तम भगवान की। ठाकुर जी की सेवा में तुलसी माला फेरती। ठाकुर जी की सेवा में तुलसी माला फेरती। गाय की सेवा में मारे गले कुमारी सोना की। गाय की सेवा में मारे गले कुमारी सोना की। आरती उतारू मारा पुरुषोत्तम भगवान की। आरती उतारू मारा पुरुषोत्तम भगवान की। ठाकुर जी की सेवा में बैकुंठा में जावती। ठाकुर जी की सेवा में बैकुंठा में जावती। गाय की सेवा में मैं तो वेतरणी तर जावती। गाय की सेवा में मैं तो वैतरणी तर जावती। आरती उतारू मारा पुरुषोत्तम भगवान की। आरती उतारू मारा पुरुषोत्तम भगवान की। इस तरह आज हमने पुरुषोत्तम मास का 25वां अध्याय सुना। आशा करती हूँ यह आपको जरूर पसंद आएगा। मेरे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। आगे आने वाली कथा कहानियों के लिए भी आप इसी तरह मेरे साथ बने रहें। धन्यवाद।